दिल ने फिर याद किया, अब बात भारतीय सिनिमा की सफलतम स्टन्ट एक्ट्रिस नाडिया की, नाडिया को उनके चाहने वाले फेरलिस नाडिया भी कहते थे, नाडिया का जन आठ जन्वरी 1908 में पर्थ आस्ट्रेलिया में हुआ था, उनके पिता हरबर्ट इवान्स बिट पाँच साल की उम्र में नाडिया बॉम्ब में आई, जहां पे पिता जी की बटालियन पोस्ट थी, फर्स्ट वर्ल्ड वार में जर्मन्स के खिलाफ लड़ते हुए पिता की मुर्थी हो गई, और उसके बाद मा मागरिट 1915 में मैरी को लेकर पिशावर चली गई, 1928 में मैरी इवान सुफ नाडिया वापस बंबई आ गई और काम की तलाश में जुट गई, नाडिया ने आर्मी और नेवी स्टोर्ज बंबई में सेल्स गर्ल का काम किया, बहतर नौकरी पाने के लिए शॉर्ट हैंड और टाइपिंग भी सीखने की कोशिश की, एक आर्मे और वो बदला हुआ नाम एन अक्षर से शुरू होना चाहिए, सो मैरी इवान्ज ने अपना नाम बदल डाला और नया नाम रखा नाडिया, नाडिया ने एक रशन सरकस जारकों में भी काम किया, मदाम स्त्रवा के बैलेट ट्रुप को जॉइन किया और उसके साथ सोल्जर्स के लिए शोज भी करने लगी, काम की तलाश में उनका मिलना हुआ जे बी एच वाडिया से, वाडिया ने उन्हें फिल्म देश दीपक में गुलाम लड़की का छोटा सा रोल आफर कर डाला, उनके ब्लॉंड हैर और नीली आखों ने दर्शकों पर जादू कर ड जे बी एच वाडिया ने स्पेशली उनके लिए एक फिल्म लिखवाई, हंटर वाली, और इस फिल्म की सफलता से शुरू हुआ एक हिस्टॉरिकल एतिहासिक सफर जो लगभग 30 सालों तक चला, 1961 में डिरेक्टर होमी वाडिया से शादी करके नाडिया ने फिल्मों को वाइट भी कहा जाता था, उनकी जादातर फिल्में जंगल में या फिर हॉलिवुड की गैंस्टर फिल्मों से इंस्पार्ड होती थी, नाडिया की स्टंट्स हैरत अंगेज होते थे, चलती ट्रेन में एक डब्बे से दूसरे डब्बे पर कूदना, उची-उची बिल्ड आप का बेटा, नाडिया की कुछ चर्चित फिल्में हैं, हंटर वाली, मिस फ्रंटियर मेल, हरीकेन हंसा, डाइमन क्वीन, मुकाबला, कार्निवाल, कार्निवाल क्वीन, दिलेर डाकू इत्यादी, उनकी आखरी फिल्म, खिलाडी, 1968 में रिलीज हुई थी, 1993 में उनके ग्रेट ग्रैन नेफ्यू, रियाद विंसी वाडिया ने उनके उपर एक डॉक्युमेंटरी बनाई, टाइटल था, फियर्लिस दा हंटर वाली स्टॉरी, नाडिया, फियर्लिस नाडिया, आठ जन्वरी, 1996 को, बंबई के कंबाला हिल हॉस्पिटल में उनका देह सुहाना सफर विद अनुकपूर की जरिये, हिंदी सिनिमा की स्टंट कुइन नाडिया को हम शिद्धानजली अर्पित करते हैं